Hey guys, very good evening. Welcome you all to Unacademy CA Intermediate Group 1 YouTube channel. So chapter number 12 Service Costing और हम पार्ट नंबर 4 में पहुंच चुके हैं और आज हमारा पूरा डिस्कशन जो है मेनली बेस्ड ऑन PYQ, ठीक है। तो PYQ की हर बार की तरह इस चैप्टर की क्लोजिंग में भी इसके PYQ की समरी लाया हूँ, बढ़िया से देख लेना समरी। और <clears throat> मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस जो हैं भाई वो वही हैं जैसे हमने मॉड्यूल में सॉल्व किए हैं, तो कोई खास न्यू वेराइटी PYQ में तो ऐसा आज तक आया नहीं है। फिर भी सर एक बार डिस्कस करना, एक बार देखना काफ़ी ज़रूरी है। थोड़ा बहुत कुछ छोटे मोटे पॉइंट कभी कभी प्लस माइनस हो जाते हैं, इसको देख लेंगे बस यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो वेरी गुड इवनिंग, स्वागत आप सभी का फिर से। And <clears throat> my name is CA Pranav, I am a chartered accountant by qualification, educator दिल से, your faculty for CA intermediate cost and management accounting. और लेकर आया हूं आप लोगों के लिए an awesome fast track batch for cost and management accounting, जहां sir hashtag 50 days pledge is our feeling, और ये हैशटैग 50 डेज प्लेज हमको जरूर लेकर जाएगा 80 के पार। यस और नो भाई, फटाफट सारे लोग 50 डेज प्लेज हैशटैग कर दीजिए कमेंट लाइव चैट के अंदर। मैं भी कर देता हूं <clears throat> hashtag 50 days pledge. Perfect sir, <clears throat> आ जाओ आ जाओ भाई, सभी सभी लोग आ जाओ, फ्रेंड्स लोगों को भी बुला लो फटाफट। तो यार बैच का फंडा ये है, daily live at 5 PM Monday to Friday YouTube में, और सैटरडे को Unacademy के लर्निंग ऐप पर। टाइम सेम रहेगा, मंडे टू फ्राइडे यूट्यूब पर प्रैक्टिकल और कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, सैटरडे को स्पेशल क्लास पर थ्योरी करेंगे। क्लियर है? ये पूरा पूरा शेड्यूल आपको पूरा मतलब पूरा पूरा एग्जाम से पहले तक का रेडी करके दे दिया है। और ऑलमोस्ट यार 15 लेक्चर हम लोगों ने बिना किसी ब्रेकेज के कंप्लीट कर लिए हैं, without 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 any break. तो आपकी भी दाद देता हूँ यार कि आप लोग डेली बिल्कुल आए हो, और आप जो मोटिवेशन देते हो उस वजह से मैं भी यार कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ जुगाड़ करके ये क्लास में आ ही जाता हूँ। और जो हमारा ब्रेक भी था तो उसमें हमने रिकॉर्डिंग करके उसको कंप्लीट कर लिया, लेकिन ब्रेक नहीं होने दिया सर। लिंक के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की पुरानी लिंक चलना बंद हो गई है, थोड़ा सा एक नया URL आया है Cost DEC 2021, तो कृपया करके आप उसको यूज़ करें ताकि आपको सारे रिसोर्सेज वहाँ पर मिल जाएँ। ठीक है जी, तो ठीक है यार, फॉलो कर लेना मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पर, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, एंड Unacademy प्लस और आइकॉनिक का जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लो। आज ही बैच चालू हुआ ग्रुप 2 का, और जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है, और चार्जेस भी बहुत कम है यार, जितने में दो सब्जेक्ट आते हैं इंटर के उतने में तो पूरा बोथ ग्रुप आ जाता है यहाँ पर। ठीक है, तो चलिए जी शुरू करते हैं, let's get started without wasting any time. और आप लोग तैयार हैं तो एक बार लाइव चैट में फायर दे दीजिए मुझे भाई, फटाफट फटाफट फटाफट। <clears throat> कूल।
वेरी गुड मुकुंद। और कौन कौन आ गया है भाई? <laughs> चलो एक मिनट रुकना ना। मुकुंद और अल्तमाश, रोहित गुप्ता, बहुत बढ़िया, आ जाओ भाई आ जाओ, <clears throat> सभी लोग आ जाओ। तो Service Costing चैप्टर नंबर 12, जिससे सर ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट में 10 नंबर का क्वेश्चन आता है। एक आध अटेम्प्ट में कभी ऐसा हुआ है कि 5 नंबर का प्रैक्टिकल आया और वो अटेम्प्ट जुलाई था। जुलाई में 2 क्वेश्चन आए थे, एक 5 नंबर का प्रैक्टिकल, एक 5 नंबर का थ्योरी। तो 10 का कवरेज तो हो गया था बट 10 का प्रैक्टिकल नहीं आया था। बाकी उसको छोड़कर हर अटेम्प्ट में 10 नंबर का प्रैक्टिकल आया है, इंक्लूडिंग मई 18। और नवंबर 19 में 15 इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि वहाँ पर भी एक एक्स्ट्रा थ्योरी क्वेश्चन आया था। ठीक है, गुड। <clears throat> तो आपके सामने समरी रेडी है, इसी को बेस बनाकर सर हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जैसे अगर मैं जुलाई की बात करूं तो जुलाई में क्वेश्चन आया था फोर बी फाइव मार्क्स का, और इंश्योरेंस कंपनीज पर था कॉस्ट पर पॉलिसी। कल कोई बता रहा था ना, अरे सेम क्वेश्चन आया था पेपर में, थोड़ा सा उसमें चेंज आया बस। कुणाल सर भी हमारे साथ जुड़ गए, क्या बात है सर, आपने भी फायर कर दिया, मज़ा आ गया मतलब यार, क्या बात है sir, very good, thank you sir. तो कुणाल सर भी हमारे साथ जुड़ गए भाई, और कुणाल सर का भी फास्ट ट्रैक बैच रात को होता है, आई होप आप लोग अटेंड करते हो भाई, क्या एनर्जी के साथ सर पढ़ाते हैं। Yes, good evening, good evening, good evening sir, सभी लोग गुड इवनिंग कर लो यार सर को। So P Y Q July 2021, question number four B, five marks. तो चलिए फटाफट रेफर करते हैं उस क्वेश्चन को। Here I go, July 2021, और <clears throat> इसमें मैं आ जाता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर बी की तरफ। हाँ ये रहा, चलो पढ़ लो भाई, बहुत ही आसान सवाल। ब्रिक कंस्ट्रक्शन, अरे नहीं यार ये तो फोर सी है, ये है four B. So M R S L health care limited, ठीक है, and has incurred the following expenditure. Love you too sir, thank you so much sir, love you too sir. So M R L S health care has incurred following expenditure during the last year for its newly launched COVID nineteen policy. COVID nineteen को लेकर कोई इंश्योरेंस पॉलिसी जिसमें office cost, claim management cost, employee cost, postage, logistic, policy issue cost, facility cost, marketing की cost, policy development, policy servicing, sales support, IT cost missing, IT cost missing है भाई, आईटी कॉस्ट मिसिंग है। फिर दिया है number of policy sold 2800, total insured value of policy 3500 crore और cost per rupee of insured value 0.002। आपको अगर याद हो हमने इंश्योरेंस का क्वेश्चन कल ही किया था, कॉस्ट पर रुपी वाली जो वैल्यू है ना वो निकालनी थी, लेकिन यहाँ पर उल्टा है, cost per rupee of insurance value दिया हुआ 0.002। तो मैं आपको बढ़िया एक बात बताता हूँ, वही बस इसमें स्पेशल पॉइंट है, बाकी कुछ भी नहीं है। तो P Y Q PYQ July 21 और क्वेश्चन नंबर 4 बी। ये जो दिया हुआ है cost per rupee, per rupee insured, वो है रुपीज़ 0.002। ये हमको मदद करेगा टोटल कॉस्ट निकालने में, ये हमको मदद करेगा ओवरऑल टोटल कॉस्ट निकालने में। तो total cost divided by insured value in rupees, that is 0.02। तो चलो भाई टोटल कॉस्ट बता दो कितनी आ जाएगी। तो टोटल कॉस्ट हमारी आ जाएगी पूरे सब चीज़ को मैनेज करने की 0.002 इंटू पैंतीस सौ करोड़, 3500 CR। ठीक है सर, तो 3500 into point zero two, sorry point zero zero two, तो 3500 करोड़ into point zero zero two is 7 crore, और 7 करोड़ मतलब सर 700 लैक्स, करेक्ट है? ओए 7 करोड़ आ रहा है, 70 करोड़ आ रहा है, 7 करोड़ आ रहा है यार मेरा मुकुंद भाई, 7 करोड़ आ रहा है अपना, ठीक है सर, सेवेंटी, सेवन करोड़ रुपीज़ हो गया। ये 7 करोड़ रुपीज़ आने से अब आप IT cost निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते? सर पूरी टोटल कॉस्ट अगर मेरी 700 लाख रुपीज़ के बराबर है तो बाकी सब कुछ माइनस कर दूंगा, जो बच जाएगा वो मेरी IT cost हो जाएगी। तो सारे बच्चे IT cost निकालिए और मुझे बताइए IT cost कितनी आ रही है। Find the calculation of IT cost, up to you guys, over to you, please find the value of IT cost. IT की कॉस्ट कितनी है? तो 48 lakh, 3 lakh eighty thousand, 16 lakh twenty thousand, thirty two forty, twenty nine fifty, forty six seventy five, one three eight nine T, thirty five lakh, ninety six forty five, thirty two lakh. कितना आ रहा देखता हूँ भाई, मेरा आ रहा 4 करोड़ 79 लाख बाकी बची हुई कॉस्ट। उसमें से अगर मैं 700 लाख हटा दूँ तो 2 करोड़ 21 लाख रुपए आ रहा है, 2 करोड़ 21 लाख। आप लोग भी एक बार चेक कर लो, 2 करोड़ 21 लाख मेरा आ रहा है। दीपक ने कंफर्म कर दिया है। भव्या आपका शायद थोड़ा बहुत अंतर हो गया, 2 करोड़ 10 लाख की जगह 21 लाख आएगा बेटा, देख लेना एक बार। Thank you Avani, thank you Deepak, मतलब सही आया सर हमारा वैल्यू, बिल्कुल बढ़िया जतिन, सुपर। तो हमने सर IT की कॉस्ट निकाल दी टीसी में से अदर कॉस्ट माइनस करके।
तो टीसी है हमारा 700 लाख, उसमें से बाकी बचा हुआ हमने माइनस कर दिया, 4 करोड़ 79 लाख। चलो सर बस बढ़िया है ना। तो 221, 2 करोड़ 21 लाख रुपए, बस ये स्पेशल पॉइंट था। अब ये हो गया। अब उसके बाद वो वाला तुम्हारा देखो रिक्वायरमेंट क्या है, calculate the total cost of COVID nineteen insurance policy, segregating 4 main activity, marketing, sale support, operation, IT cost, support function. कुछ नहीं भाई, मार्केटिंग और सेल वाली चीज़ें ये हो गई तुम्हारी, policy development, cost of marketing, ये दो, और सेल सपोर्ट, ये तीनों उसमें आ जाएगी मार्केटिंग में। दूसरा है तुम्हारा ऑपरेशंस, ऑपरेशंस में आ जाएगा तुम्हारा facility, sorry claim management cost, और उसके बाद पॉलिसी इशुएंस कॉस्ट, उसके बाद पॉलिसी सर्विसिंग कॉस्ट, है ना। तीसरा बच गया आईटी, आईटी तो सिंगल वैल्यू है, और बाकी जो भी चीज़ें बचेंगी वो सारी सपोर्ट फंक्शन, खत्म। मात्र 5 नंबर का है भाई, मात्र 5 नंबर का, 10 का नहीं है। अरे बाकी लोग, रोहित, सौंदर्य, 5 नंबर का आया था ये, 10 लायक है भी नहीं ना। पांडे जी, अरे पी के पांडे, पी के पांडे यहाँ ध्यान दो, जो तुम्हें 0.002 दिया है ना, वो नंबर कॉस्ट पर पॉलिसी थोड़ी है, वो cost per rupee of insured value है। जो 0.002 है ना, वो cost per rupee of insured value है, इसलिए मैंने इंश्योरेंस पॉलिसी की वैल्यू को डिवाइड किया है यहाँ पर। और जो तुम बोल रहे हो ना कॉस्ट पर पॉलिसी, वो तो अभी हमको निकालनी है नीचे, देखो वो तो हम जो हमारा टोटल कॉस्ट आया है 7 करोड़, उसमें से 2800 डिवाइड करेंगे तब आएगा। कितना आएगा बताओ? Seven, seven hundred lakh divided by twenty eight hundred, पच्चीस हज़ार रुपये आ रहा है वो, 25,000, ठीक है। ओके थैंक यू जी अल्तमास जी, बहुत बढ़िया हो गया है, कुछ नहीं है इसमें। तो मैं इसको टिक कर रहा हूँ sir, very easy question, very easy question. The only special point was calculation of IT cost, जो कि रिवर्स करके कैलकुलेट करना था, ठीक है। हाँ, यूजुअल क्वेश्चन 10 नंबर के रहते तो हमको ऐसा लगता है सारे 10 के होंगे, बट यहाँ पे क्या 3 पार्ट करके दे दिया था ना जुलाई के पेपर में।
ओके जी, पहला क्वेश्चन हो गया। अब आते हैं पीवाईक्यू जुलाई के दूसरे क्वेश्चन में। देखो वो भी पाँच मार्क्स का है और क्वेश्चन नंबर सिक्स डी है theory. What do you understand by BOT approach in service costing and how toll rate is computed? अब आप मुझे बताइए, क्या हमने बीओटी अप्रोच अच्छे से नहीं पढ़ा? अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने बीओटी को, बीओटी के बारे में बहुत अच्छे से हमेशा पढ़वाता हूँ मैं। बीओटी की पूरी थ्योरी पढ़ते हैं हम लोग, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो। कहाँ गया टोल रोड, ये रहा, देखो बीओटी अप्रोच लगे तो पढ़ लो आप एक बार। In the recent year growing trend emerge among the government in many countries कि वो पब्लिक प्रोजेक्ट में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को लेकर आएँ। बीओटी एक ऑप्शन होता है गवर्नमेंट के लिए कि वो पब्लिक प्रोजेक्ट को आउटसोर्स कर दे प्राइवेट सेक्टर को। बीओटी में प्राइवेट सेक्टर खुद डिज़ाइन करता है, खुद फाइनेंस करता है, खुद बनाता है और फिर खुद ऑपरेट करता है पूरी फैसिलिटी, और इवेंचुअली जब उसका कंसेशन पीरियड पूरा होता है वो ओनरशिप ट्रांसफ़र कर देता है गवर्नमेंट को। Therefore BOT can be seen as a developing technique for infrastructure project by making them amenable to, amenable मतलब एक्सेसिबल कर देते हैं प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन के लिए। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है इसके पीछे? वो यही है कि यार प्राइवेट से करवाओगे प्राइवेट वाला पैसा वसूल करेगा, लेकिन जिसको फैसिलिटी चाहिए वो पैसा देने को रेडी है। आप देख सकते हो मुंबई पुणे एक्सप्रेस वे साढ़े तीन सौ रुपये लगते हैं आपको जाने में, थ्री थर्टी रुपीज़ देते हैं लोग पैसे भाई, कोई दिक्कत नहीं है, जिनको ज़रूरत है वो देते हैं। ठीक है सर, कूल। तो यार वीडियो को लाइक करते चलना यार, आज तो भाई पता नहीं क्या हो गया तुम लोगों को। तो इसके साथ सर ये वाला क्वेश्चन भी मैं बोल देता हूँ कि इट इज़ डन। और how toll rate toll rate will be computed पूछ रहा है ना, how toll rate will be computed. तो आप वहाँ पर क्या लिखना कि सबसे पहले हम पूरा कॉस्ट निकालेंगे प्रोजेक्ट का और उस कॉस्ट में अपना डिज़ायर्ड प्रॉफिट परसेंटेज जोड़ेंगे, जो भी हमारा टोटल वैल्यू आएगा उसको हम डिवाइड करेंगे number of vehicles passing through the road से, तो पर व्हीकल कॉस्ट हमको पता चल जाएगी कितने रुपए चार्ज करना है। ठीक है सर, ओके गुड। अच्छा आज उल्टा चल रहा है <laughs> रोहित उल्टा चल रहा है आज, कोई बात नहीं यार, जाते जाते सब कर देते हैं, मुझे पता है यार। PYQ January 2021, profit per patient day break even point, hospital वाला क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं। वैसे तो हॉस्पिटल वाला ब्रेक इवन क्वेश्चन हमने किया है, बट क्या इस क्वेश्चन में कुछ खास है, कोई स्पेशल पॉइंट है कि नहीं, उसके लिए पूरा क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं, अपने आप रिव्यू हो जाएगा आपका पॉइंट। तो क्वेश्चन नंबर कौन सा है भाई, वो क्वेश्चन नंबर है सिक्स फाइव ए। तो let me come to question five A of the paper, question three, question four, question five A, ये रहा सर।
ABC Health Care runs an intensive medical care unit. For this purpose, it has hired a building at a rent of 50,000 with the agreement to bear repair and maintenance charges also. मतलब रेंटल कॉस्ट पता चल गई आईसीयू की। यूनिट में 100 बेड हैं और 5 और बेड अकोमोडेट किए जा सकते हैं अगर सिचुएशन रिक्वायरमेंट आए तो। Though the unit is open for patient all the 365 days, ICU वैसे तो 365 डेज ओपन है, लेकिन अकाउंट्स की स्क्रूटनी करके पता चला कि सिर्फ 120 दिन ही यूनिट फुल कैपेसिटी भरी हुई थी और बाकी सिर्फ 80 डेज और on an average 40 days occupied थे, मतलब बाकी टाइम पे खाली था। There were also the occasions when the beds were fully full और फिर कुछ लोग और आए तो एक्स्ट्रा 5 की और कैपेसिटी थी तो वो भी हमने ले लिया। तो ऐसा कितना है, extra bed were hired at a 50 rupees per day. फिर लिखा total hiring charges of the extra bed is 20,000। थोड़ा बहुत बस वैल्यू को यहाँ वहाँ कर दिया है। हायरिंग चार्जेस हमने खुद निकाला था, हायरिंग का रेट दे दिया था, इस बार उल्टा कर दिया। इस बार हमको नंबर ऑफ बेड्स बताने की बजाय बोल दिया 50 रुपये बेड का चार्जेस है और 20,000 रुपीज़ टोटल चार्ज। कोई मुझे बताएगा कितने बेड हायर किए हमने, ये बता दो बस कितने बेड हमने हायर किए होंगे। सर 20,000 रुपीज़ का बेड हायरिंग चार्जेस आया है आपका, ट्वेंटी के का बेड हायरिंग चार्जेस आया और आपका बेड हायरिंग चार्जेस का जो रेट है that is 50 rupees per bed per day. तो इसका मतलब जब आप अपने नंबर ऑफ बेड्स निकालने जाओगे ना, नंबर ऑफ बेड्स डेज पूरे साल के, तो ये एक्स्ट्रा वाला ऐड करना मत भूलना क्वांटिटी में, वो स्पेशल पॉइंट है भाई, लोग भूल जाते हैं। द यूनिट एंगेज एक्सपर्ट. अच्छा, कल मैं आप लोगों को एक बात बताया था, याद रखना, कल मैं आप लोगों को एक बात बताया था कि डॉक्टर की कॉस्ट भले मेरे को मंथली लेवल पर दी हुई है 2 लाख रुपए, 2.5 लाख रुपए जो भी, फिर भी मैंने उसको वेरिएबल माना था और उसके पीछे मैंने कोई स्टोरी समझाई थी। इस क्वेश्चन में उन्होंने खुद स्टोरी समझाई है। The unit engaged doctor from outside to attend on the patient and the fees were paid on the patient attended and the time spent, which on an average work out to rupees 30,000, जो कि ऑन एन एवरेज 30,000 आ रहा है, है वेरिएबल। वो तो हम आपको एक कैलकुलेटिव वैल्यू दे रहे हैं कि अराउंड 30,000 रुपये महीने पड़ता है। I think ये पढ़ने के बाद आपको और ज़्यादा कंफर्ट आ गया मेरे दिए हुए अजम्पशन पर, ठीक है। फिर आपको डेटा दिया हुआ है कि परमानेंट स्टाफ को सुपरवाइज़र हैं, नर्स हैं, वार्ड बॉय है, अदर एक्सपेंस है, तो सुपरवाइज़र, नर्स और वार्ड बॉय ये फिक्स्ड कॉस्ट में आ जाएंगे। रिपेयर मेंटेनेंस, रिपेयर मेंटेनेंस को आप वेरिएबल में भी ले सकते हो, फिक्स में भी ले सकते हो। फूड सप्लाई टू पेशेंट तो वेरिएबल रहेगा, केयर टेकर और अदर सर्विसेज टू पेशेंट ये भी वेरिएबल रहेगा, लॉन्ड्री चार्जेस ये भी वेरिएबल, मेडिसिन भी variable, cost of oxygen other than directly borne for treatment of patient, ऑक्सीजन की cost other than for patient, अगर लिखा होता cost of oxygen for patient तो वेरिएबल में जाता, अदर देन फॉर पेशेंट लिख दिया भाई, ध्यान से देखना, cost of oxygen etcetera other than directly use directly borne by patient, मतलब फिक्स्ड कॉस्ट हो गई। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा वो भी फिक्स्ड कॉस्ट हो गया। रिक्वायर्ड है आपको प्रॉफिट पर पेशेंट डे निकालना है, अगर आप हर एक पेशेंट से दो सौ रुपये पर डे लेते हो। दूसरा, इतना घुमा फिरा के सब कुछ बोला है लेकिन अल्टीमेटली वही बोला है, find the number of patient days required by the unit to break even, मतलब ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है। मुझे सिर्फ एक ही चीज़ में डाउट है कि इसका जो रिपेयर एंड मेंटेनेंस है उसको मैं क्या मानूं। वैसे तो रिपेयर एंड मेंटेनेंस मुझे टोटल वैल्यू दिया हुआ है तो आइडियली फिक्स मानना चाहिए। रिपेयर एंड मेंटेनेंस कोई रेट वाइज तो दिया नहीं, तो आइडियली फिक्स मानना चाहिए, ठीक है। फिर भी एक बार देख लेते हैं, रिपेयर को लेके कभी कभी कंफ्यूजिंग कर देते हैं ये लोग। सजेस्टेड आंसर में देख लेता हूँ मैं, just to cross check. Question में दिया हुआ है क्या? कहाँ दिया हुआ है? क्वेश्चन थ्री, आगे आ जाओ भाई जल्दी। फाइव नहीं दिया ना कहीं भी। अरे रिपेयर एंड मेंटेनेंस फिक्स कैसे हो सकता वाली बात नहीं होती संघर्ष। आप लोग अभी भी बचपन की तरह सोचते हो कि कोई चीज़ फिक्स या वेरिएबल। आउटपुट के रिस्पेक्ट में देखो, एक हॉस्पिटल में आउटपुट क्या होता है? पेशेंट का आना और जाना। क्या पेशेंट के आने और जाने से रिपेयर मेंटेनेंस में ज़्यादा अंतर आता है क्या? ऐसे सोचना है, वैसा नहीं सोचना कि अरे रिपेयरिंग तो क्या रिपेयरिंग, भाई मेंटेनेंस के कॉन्ट्रैक्ट भी होते हैं, हर महीने मेंटेनेंस के लिए मशीनें देनी पड़ती हैं, वैसी वाली बात है। तो देखो रिपेयर को फिक्स माना, ये देख लो फिक्स माना रिपेयर को, वही तो आप उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो ना यार, जिस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बोल रहा हूँ। आपका क्वांटिटी क्या है, आप किस बिजनेस को देख रहे हो, क्वेश्चन किस बिजनेस का है, ये भी देखना जरूरी है। हमेशा फिक्स्ड कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट का मीनिंग यही होता है कि वो आउटपुट के पर्सपेक्टिव से चेंज होते हैं कि नहीं। अदरवाइज तो फिक्स तो वैसे भी फिक्स नहीं है ना, वो तो मंथली कॉस्ट है, पीरियोडिक कॉस्ट है, ठीक है। अच्छा आकृति क्या बोल रही है, वो रेंट के साथ लिखा हुआ था कि फिक्स ऐसा करके। चलो आज स्लो क्यों चल रहा है लैपटॉप?
क्या दिया होता है स्टार्टिंग में? नहीं, सिर्फ ऐसा लिखा था कि बियर करना है, ऐसा नहीं लिखा था फिक्स है। बिल्डिंग का रेंट फिफ्टी थाउजेंड और बियर करेगा ऐसा लिखा था, ऐसा कुछ नहीं था। नहीं, अजम्पशन की ज़रूरत नहीं है, आप लॉजिकली सोचो, आप लॉजिकली सोचो, अजम्पशन की ज़रूरत नहीं है। क्यों? पेशेंट के आने या जाने से बिल्डिंग का मेंटेनेंस ख़राब नहीं होता, कोई ये मशीन थोड़ी है, मशीन थोड़ी है। और मशीन मतलब समझो ना बात को, है ना, उतना डायरेक्टली रिलेशन नहीं उस चीज़ का, ये बोल रहा हूँ। बाकी फिर भी आपको लिखना हो तो लिख देना भाई, इतना कॉम्प्लिकेट मत करो छोटे से पॉइंट को। चलते हैं अब नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में। तो जैन ट्वेंटी वन का भी हमारा क्वेश्चन हो गया। मुझे उम्मीद है कि इसमें आपको कोई नया पॉइंट नहीं नज़र आया है, इसलिए हमको करने की आवश्यकता नहीं है, नया पॉइंट कोई नज़र नहीं आया हमको। P Y Q November twenty twenty toll based question है और टोल फी आपको निकालनी है कितनी चार्ज हुई है। और ये क्वेश्चन भी, इसका भी फाइव ए ही है, क्वेश्चन नंबर फाइव ए। तो चलिए सर पढ़ लेते हैं क्या दिया हुआ है। S E Z limited built a one twenty kilometre long highway, now operates at a toll road to collect the toll. The company has invested 900 crore to build the road and estimated of 120 crore vehicle will be using the highway for the 10 years collection tenure. Other cost, salary, collection personnel, supervisor, security, बिल्कुल सेम लग रहा है, toll booth manager, electricity, telephone maintenance. Company का जो प्रॉफिट डिजायर है वो है thirty percent over the cost. Calculate the cost per kilometre and toll rate per vehicle. सबसे पहले मुझे एक बात बताइए, अपनी सारी कॉस्ट में मुझे यहाँ पर ना एक इंपॉर्टेंट कॉस्ट जोड़नी बहुत ज़रूरी है। सैलरी जोड़ूंगा बहुत अच्छी बात है, इलेक्ट्रिसिटी जोड़ूंगा, टेलीफोन जोड़ूंगा, सब कुछ जोड़ूंगा, कोई एक चीज़ ऐसी है जो मुझे एक्स्ट्रा जोड़नी है? एनीबडी टेल मी? सोचो थोड़ा सा। नहीं, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है बेटा रोहित, थोड़ा सा एक बार क्वेश्चन को पढ़ो और तुम्हें खुद पता चलेगा। कोई ऐसी चीज़ ऐसी है जो डायरेक्टली नहीं लिखा है लेकिन जोड़नी है हमको। डेप्रिसिएशन, वेरी गुड कन्नडिगाज, बहुत बढ़िया। सर अभी तक जो क्वेश्चन आया था वो उसमें आपको मंथली कॉस्ट बता देता था कि कितना बांटना है। अभी मंथली कॉस्ट ना बता के उसने आपको कॉस्ट बताई है पूरे प्रोजेक्ट की 900 करोड़ और 10 साल। तो क्या आप मुझे मंथली डेप्रिसिएशन बताएंगे कितना चार्ज करना है? अरे एक बात समझो ना, तुमने जो इतनी रोड बनाई है उसका भी तो कॉस्ट चार्ज करना है कि बस टोल का कॉस्ट चार्ज कर लोगे बस, कि टोल को मैनेज करने का इतना खर्चा हो रहा है वो, वो निकल जाए बस काफ़ी है, रोड तो हमने गवर्नमेंट को फ्री में बना दी। तो आप जब टोल रिसाइड, रेट डिसाइड करने बैठ रहे हो तो आपको अपनी कॉस्ट में उस कैपिटल कॉस्ट को भी तो लेना है। तो मंथली कॉस्ट निकालते समय आप उसका डेप्रिसिएशन लोगे, कैसे लोगे? 900 crore, 900 C R is the total project cost for 10 years. तो ये वन ईयर की आ गई, इसको वन बाय ट्वेल्व से डिवाइड कर दो, सिंपल। तो 900 अपॉन 10 अपॉन 12, तो 7.5 करोड़ रुपीस।
Very good guys, very good, बहुत बढ़िया। जो लोग आंसर दे रहे हैं वेरी गुड गाइज। बस अब क्या आखिरी में पूछा है sir, requirement of the questions, cost per kilometre. Cost per kilometre मतलब टोटल कॉस्ट जो तुम्हारी आएगी इंक्लूडिंग दिस डेप्रिसिएशन, उसको तुम 120 किलोमीटर से डिवाइड कर देना, तो कॉस्ट पर किलोमीटर पता चल जाएगा। उसके बाद toll rate per vehicle, it is very important. Toll rate per vehicle निकालने के लिए एक महीने की पूरी कॉस्ट में प्रॉफिट जोड़ो 30%, तो आपको टोटल फेयर का वैल्यू पता चलेगा। उसको number of vehicles passed during a month से डिवाइड कर दो, तो क्या आप लोग मुझे देखकर बताएंगे कि एक महीने में कितने व्हीकल पास होते हैं? चलो, एक महीने में कितने व्हीकल पास होते हैं, क्वांटिटी निकाल के बताइए, क्वेश्चन आपके सामने है। 120 crore vehicle passing during the 10 years tenure, तो 12 crore vehicle in 1 year and 1 crore vehicle in 1, तो 1 करोड़ व्हीकल निकलेगा एक महीने में। 1 करोड़ की 10 लाख, 1 CR, 1 CR, बिल्कुल परफेक्ट है भाई, कोई समस्या नहीं है, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग, 1 CR, exactly 1 CR। तो ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा PYQ नवंबर 2020 टोल वाला, ठीक है सर, ये भी इजी था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा, जुलाई के दो क्वेश्चन, जनवरी का एक, नवंबर 2020 तक के सारे क्वेश्चन, यहाँ तक सब कुछ क्लियर है तो दिमाग की बत्ती जला दीजिए फटाफट, क्विकली गाइस। झकास है सर, एक्चुअल में ये टॉपिक टफ था ही नहीं, क्योंकि अब आपका पर्सपेक्टिव बदल गया है टॉपिक को पढ़ने का, इसलिए अब ईजी लगने लगा है सब कुछ, अब PYQ भी ईजी लग रहे हैं। तो एक्चुअल में Service Costing चैप्टर ईजी है, एक बार थोड़ा समझने में फोकस रखना पड़ता है, डिटेल्स बहुत अलग अलग टाइप की आती हैं, लेकिन सबका अल्टीमेट फंडा वही है, cost quantity, cost divided by quantity. चलो PYQ November 20 2019, hotel and lodges, peak season off season, oh hill station वाला क्वेश्चन है लगता है। तो नवंबर 2019 में 3A, नवंबर 2019 में क्वेश्चन 3A। ये लीजिए सर, साथ मिलकर पढ़ते हैं क्वेश्चन को।
A hotel is being run in a hill station with 200 single room. Okay, hotel offer कर रहा है कंसेशनल रेट छः महीने, उस समय पर आधा 50% ऑफ। मैनेजमेंट का प्रॉफिट मार्जिन है 20% of the room rent, 20% on sale. Following are the cost estimate. Occupancy 80%, 40%, exactly data भी सेम। 300 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है जिसमें 80% बिल्डिंग का है, बाकी 20% फर्नीचर। रूम अटेंडेंट को 15 रुपये देते हैं पर रूम पर डे का। ध्यान रहिएगा, रूम अटेंडेंट का वेजेस निकालते समय आपको इक्विवेलेंट नंबर ऑफ रूम्स करने की ज़रूरत नहीं है। चाहे पीक सीज़न हो चाहे ऑफ सीज़न हो, रूम अटेंडेंट को सेम पेमेंट होता है। तो जो नंबर ऑफ रूम डेज निकलेगा आपका वो सिंपली टोटल कर देना बस, हाफ वाले और फुल वाले को, दोनों सीज़न के। Expenses, staff salary, repair to building, laundry, interior, miscellaneous, depreciation का रेट दिया हुआ, ध्यान रखिएगा यहाँ दिया स्ट्रेट लाइन मेथड, पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे क्योंकि हमको एक ही साल का करना है question. Monthly lighting charges are rupees one hundred ten except in the four month when they are thirty rupees per room. अच्छा, हमने इसमें एक अजम्पशन लिया था कि ठंड में ऑफ सीजन होता है, क्या हमको इस अजम्पशन को यहाँ लिखना है? क्वेश्चन पूरा पढ़ो। You are required to work out the room rent chargeable per day both during the season and off season using the foregoing information. Assume a month to be of 30 days and winter season to be considered as part of off season. No assumption required. कितने लोगों को क्लियर है? ऑलमोस्ट चीज़ें क्लियर हैं। अगर कोई व्यक्ति अपनी फुल प्रैक्टिस करना चाहता है तो इस क्वेश्चन को करके देख ले। सेम टाइप का क्वेश्चन है, कॉपी पेस्ट। चलो आगे बढ़ रहा हूँ मैं, ठीक है, काफ़ी हो गया ये। उसके बाद नवंबर 19 में क्वेश्चन सिक्स ए भी आया था, सिक्स ए। क्वेश्चन सिक्स ए जो है वो थ्योरी था। Describe the composite cost unit. अब तुम खुद बताओ मुझे, जब पहला लेक्चर था कॉन्सेप्ट वाला, मैंने बहुत शिद्दत के साथ कंपोजिट कॉस्ट पर यूनिट तुमको समझाने की कोशिश करी थी, कंपोजिट कॉस्ट यूनिट, ठीक है, बहुत शिद्दत से, बिल्कुल स्टार्टिंग में ही था अगर आपको ध्यान हो तो। एक यहाँ पर हमने पढ़ा था सर्विस और प्रोडक्ट में, उसके बाद फिर यहाँ पर हमने देखा था, ये देखो कंपोजिट कॉस्ट यूनिट में भी डीम अप्रोप्रिएट ऐसा वैसा करके, है ना। फिर एग्जाम्पल देके फिर इक्विवेलेंट वाला फंडा भी समझाया था। हालांकि जब भी हम जब सर थ्योरी थ्योरी वाले चैप्टर्स करेंगे ना, तब इनके एग्जैक्ट आंसर भी देखेंगे कि आई सी ए आई ने इसका एग्जैक्ट आंसर क्या लिखा है, तो वो थ्योरी वाले में देखूंगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम, पानी की तरह साफ है। चलो, तो इसके साथ यहाँ का भी मैं आप लोगों से जो है परमिशन लेना चाहूँगा कि मैं इन दोनों को टिक कर दूँ, ठीक है। बच्चे दो और अटेम्प्ट के पेपर बस। नवंबर 2018 क्वेश्चन फोर बी, अरे मई का क्वेश्चन कहाँ गया, गलत टिक कर दिया मैंने। मई 19 का क्वेश्चन है, फोर ए, तीन क्वेश्चन बचे हैं अभी। मई 19 फोर ए, ये लीजिए। X Limited distribute its good to a regional dealer using single lorry. The dealer premises are 40 kilometers away by road. The capacity of the lorry is 10 ton. The lorry makes the journey twice a day, fully loaded on the outward journey, empty on the return journey. भरकर जाती है, खाली वापस आती है। The following information is available. Diesel का रेट दिया हुआ है, अ, मतलब माइलेज, डीजल का रेट भी दिया है। इंजन ऑयल वीकली बेसिस पे लग रहा है, मतलब किलोमीटर पर नहीं है बेस्ड। ड्राइवर की वेजेस फिक्स्ड है वीकली बेसिस पर। रिपेयर भी पर वीक दिया है, गैरेज रेंट भी per week. Cost of lorry excluding the cost of tyre, lorry अलग खरीदते हैं फिर टायर लेने जाते हैं, उसका अलग खर्चा होता है, तो साढ़े नौ lakh. Life of the lorry, ओ कुछ खास बात दिखने को मिल रही है आपको यहाँ पर। लॉरी की life is not given in the based of time, it is given on the based of kilometre. तो मुझे बताइए, जब आप लॉरी का डेप्रिसिएशन निकालोगे तो टाइम बेस्ड थोड़ी निकलेगा, पता कैसे निकालोगे? Nine lakh fifty thousand divided by one lakh sixty thousand kilometre per kilometre का डेप्रिसिएशन। तो जिस भी पीरियड का क्वेश्चन होगा, मान लो एक महीने का क्वेश्चन हो या एक साल का हो, अकॉर्डिंगली उतने समय में जितना किलोमीटर लॉरी चल गया उस रेट से उसको मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। तो depreciation is based on per kilometre. I hope सभी को मेरी बात समझ में आ रही है। Very good. Next, estimated sale value of lorry at the end of the life. एक गड़बड़ हो गई, डेप्रिसिएशन निकालते समय डेढ़ लाख रुपए स्क्रैप वैल्यू माइनस करना है भाई, उसके बाद निकालना, ठीक है। फिर cost of tyre and life of tyre. Cost of tyre आपको दिया हुआ है fifty two five hundred, life of tyre ये भी पर किलोमीटर डेप्रिसिएशन निकाल देना। व्हीकल की लाइसेंस कॉस्ट पर एनम दी है, अदर ओवरहेड पर एनम दिया है। Lorry operates on a five day week, एक हफ्ते में पाँच दिन चलती है। Statement to show the total cost of operating the vehicle for the four week period analysed into running cost अलग, फिक्स्ड कॉस्ट अलग, and calculate the vehicle operating cost per kilometre and per ton kilometre. तो पहले कॉस्ट पर फोकस करते हैं। कॉस्ट पर वो बोल रहा है कि मुझे रनिंग कॉस्ट अलग दिखाना है, फिक्स्ड कॉस्ट अलग दिखाना है। तो ये एक पॉइंट होगा कंसर्न का कि हम कैसे बांटें चीज़ों को। अभी तक क्वेश्चन कभी नहीं बोलता था हमसे, अभी क्वेश्चन खुद से बोल रहा है कि उसका अलग निकालो, इसका अलग निकालो, ठीक है। क्या करना है, लिख के करना है इसको, सॉल्यूशन देख लें। चलो करते हैं ना, लिख के करते हैं, फिर लास्ट में क्रॉस चेक कर लेंगे सॉल्यूशन से। तो ये है हमारा पी वाई क्यू मई 19।
थोड़ा तो अलग क्वेश्चन आया थोड़ा सा, अभी तक तो सारे बुक के क्वेश्चन दिख रहे थे। तो मई 19 PYQ question 4 A. सबसे पहले मैं फोकस करता हूँ भाई कॉस्ट पर ही फोकस करता हूँ, फिर जहाँ वर्किंग नोट की ज़रूरत पड़ेगी बनाते जाएंगे। Statement of operating cost of lorry for period क्या दिया क्वेश्चन में, 4 week period, for 4 week period, for 4 week period, 4 हफ्ते का पीरियड के लिए लॉरी का कॉस्ट कितना है। तो सबसे पहले यहाँ लिखता हूँ भाई मैं फिक्स्ड कॉस्ट, क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट में जनरली क्या क्वांटिटी किलोमीटर पर डिपेंडेंसी नहीं होती, तो पहले वो निपटा देते हैं अपन लोग एक एक करके। तो सबसे पहले डीजल तो भाई वेरिएबल में जाएगा। इंजन ऑयल, इंजन ऑयल वैसे तो वेरिएबल होना चाहिए रनिंग के हिसाब से, लेकिन यहाँ इंजन ऑयल बोल रहा है टाइम बेस्ड लग रहा है, तो आप चाहो तो इंजन ऑयल को फिक्स में भी लिख सकते हो। लेकिन यार देखो, ज़रूरी नहीं कि क्वेश्चन में डेटा जिस फॉर्मेट में दिया हो उसी से सारी चीज़ समझी जाए। आप लॉजिकली सोचो यार, क्या गाड़ी की रनिंग पर इंजन ऑयल डिपेंड करता है? यस करता है, भले पर किलोमीटर ना करता हो। तो ये तो एक एवरेजिंग टू टू हंड्रेड रुपीज़ दे दिया। जैसे वहाँ भी डॉक्टर वाली जो कॉस्ट थी, भले मंथली कॉस्ट दे दी, लेकिन डिपेंड तो पेशेंट्स पर करती है ना, इसलिए वेरिएबल में लिया था। इसी तरह यहाँ भी इंजन ऑयल भले पर वीक दिया हो, लेकिन उसको रनिंग में लोगे। वेरी गुड। ड्राइवर की वेजेस से शुरुआत करता हूँ, तो सबसे पहले आ जाएगा ड्राइवर वेजेस। अब कैसे निकालोगे ड्राइवर की wages? Twenty five hundred rupees per week, तो बताओ 4 हफ्ते का कितना? 1000 और टेन थाउजेंड रुपीज़। कूल। चलो उसके बाद है सर रिपेयर। रिपेयर में फिर वही कन्फ्यूजन है, अजम्पशन डाल देंगे लास्ट में। वैसे देखो रिपेयर दो टाइप के होते हैं, एक रेगुलर मेंटेनेंस वाला रिपेयर और एक होता है तुम्हारा रनिंग वाला रिपेयर। बट गाड़ियों के केस में रनिंग पर ज़्यादा डिपेंड करता है रिपेयर, तो मेरे हिसाब से वेरिएबल में लेना ज़्यादा रिकमेंडेड है, पर फिक्स में भी लोगे तो कोई गलत बात नहीं, क्योंकि क्वेश्चन ओपन है। ऐसा पर किलोमीटर तो रिपेयर कॉस्ट दी नहीं है, पर रिपेयर पर किलोमीटर होता भी नहीं है, लेकिन जितनी ज़्यादा गाड़ी रन करती है ना, रिपेयर भी उतनी ज़्यादा बार करवाना पड़ता है। ठीक है सर। गैरेज रेंट तो फिक्स है सर, गैरेज रेंट को क्या लेना देना भाई आने जाने से। अच्छा गैरेज रेंट भी पर वीक है तो 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मुझे। फिर नेक्स्ट होगा आपका कॉस्ट ऑफ लॉरी, तो डेप्रिसिएशन आएगा।
देखो कैसे करूँगा, डेप्रिसिएशन अच्छी चीज़ है यहाँ पर। साढ़े नौ लाख रुपए की कॉस्ट, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की स्क्रैप वैल्यू है शायद, ये रही, तो डेप्रिशिएबल वैल्यू आठ lakh, and this is for the useful life of how many kilometres, one lakh sixty thousand kilometre. अब तब तक मैं इस चीज़ को सॉल्व नहीं कर पाऊंगा जब तक मुझे रनिंग किलोमीटर ना पता चल जाए। तो ये वाले पेज को छोड़कर अब मैं जा रहा हूँ अगले पेज पर वर्किंग नोट बनाने। समझ गए यार? लेकिन एक बात बताओ यार, अगर डेप्रिसिएशन की कॉस्ट रनिंग पर डिपेंडेंट तो उसको रनिंग कॉस्ट में नहीं लेना चाहिए क्या? डेप्रिसिएशन कॉस्ट तो रनिंग पे डिपेंडेंट है, टाइम बेस्ड नहीं, तो उसको तो रनिंग में लेना चाहिए वैसे, ऐसा मुझे लग रहा है भाई, don't know. एक काम करते हैं फिर इसको अभी यहाँ रहने देते हैं, इसको यहाँ से हटा के रनिंग में डाल देता हूँ मैं। मतलब इस बार, हर बार हम लोग फिक्स में इसलिए लेते थे डेप्रिसिएशन को क्योंकि वो एक पीरियोडिक कॉस्ट थी, पर in this question, in this question it is running ना। जनरली भले फिक्स है तो हम नाम से याद नहीं रखते, हम नेचर से याद रखते हैं। यहाँ depreciation is not time based, तो डेप्रिसिएशन को रहने दिया मैंने। तो फिर सेम चीज़ फिर टायर को भी रहने देता हूँ, टायर को भी वहीं ले लूँगा। Vehicle licence cost, vehicle licence cost दिया हुआ per annum seventy eight hundred rupees per annum. मुझे बताइए यार, seventy eight hundred rupees per annum है और मुझे चार वीक का निकालना, फोर वीक, एक साल में फिफ्टी टू वीक होते हैं, तो फोर वीक में कितना? भाई इस बात को प्लीज़ समझिएगा, don't do divided by twelve. मैं एक मंथ की बात नहीं कर रहा हूँ, चार हफ्तों की बात कर रहा हूँ। तो seventy eight hundred rupees is for fifty two weeks, how much for four week? Six hundred rupees. Good. Other overhead forty one thousand six hundred per annum, thirty two hundred. I think और कोई फिक्स्ड कॉस्ट तो हमें दिख नहीं रही है वैसे। Let us assume this is the only fixed cost. Now let me take variable cost. अब इसको निकालने के लिए पहले रनिंग किलोमीटर को निकाल ही देता हूँ भाई अच्छे से, ज़रूरत तो पड़नी है उसकी, पेट्रोल में भी पड़ेगी, हर जगह पड़ेगी ना।
तो कितनी गाड़ी चल रही है sir? Calculation of running kilometre 40 kilometres one sided है, तो twice a day fully loaded, तो एक दिन में 2 trips, 40 kilometre per trip, 2 trips per day और 5 डेज इन अ वीक। तो ये हो गया वीकली, वीकली कितना चल रही है और 4 हफ्ते के लिए मुझे चाहिए, तो यहाँ लिख भी देता हूँ 4 वीक पीरियड के लिए। अच्छा इंश्योरेंस छूट गया क्या? ध्यान नहीं दिया यार मैंने। 40 into two into five into four, 1600 kilometre आ रहा है मेरा। Not per month लिख दिया ना ऑलरेडी, फोर वीक, फोर वीक के लिए है वो। अच्छा भाई साहब बता रहे थे इंश्योरेंस छूट गया हमारा, ऐसे कैसे रह गया यार इंश्योरेंस, कहाँ ध्यान था अपना। 18,200 पर एनम, 1400 भाई। मैं तो आपको प्रो टिप देता हूँ, जब भी कभी Service Costing का क्वेश्चन करो ना, थोड़ा खाली खाली दूर दूर करो, भले 2 पेज में स्टेटमेंट जाए, कभी कोई चीज़ मान लो भूल भाल जाए ना तो वहाँ लिखने के काम आती है। पेपर में आराम से दूर दूर करना, ठीक है। चलो तो रनिंग किलोमीटर है मेरा 1600 किलोमीटर 4 वीक का, तो इसको 1600 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ भाई। तो बताइए लॉरी का डेप्रिसिएशन कितना? क्या 2 राउंड ट्रिप है क्या ऐसी दिन भर में 2 राउंड ट्रिप है? क्या बात कर रहे हो? The capacity of the lorry is 10 ton. The journey, the lorry makes the journey twice a day. Oh ho ho. On the outward journey and empty on the return journey. अरे हाँ यार, makes the journey twice a day. Into 2 करना पड़ेगा यार, सॉरी, ट्वाइस अ डे लिखा है, सॉरी। नहीं तो ले तो लिया ना मैंने, sorry sorry sorry. 2 trips per day नहीं है, 4 ट्रिप्स होगी, मतलब 2 राउंड ट्रिप्स हो रही है ना, 2 राउंड ट्रिप्स हो रही हैं। तो एक राउंड ट्रिप में 80 किलोमीटर और ऐसे 2 राउंड ट्रिप हो रही हैं, या 2 जर्नी लिख देता हूँ। जर्नी का मतलब है पूरा कंप्लीट, तो एक जर्नी में 80 किलोमीटर हो जाता है ना, वन साइडेड 40, वन साइडेड 40, तो ठीक है डबल हो जाएगा ये। Thank you भाई जिसने भी ऑब्जर्व किया, वेरी गुड गाइस। लगता है ये बच्चे ने क्वेश्चन किया हुआ है, तभी इसको याद आ गया होगा कि 1600 गलत है करके।
क्योंकि हम लोग तो फ्लो फ्लो में जाते जा रहे हैं। साढ़े नौ lakh minus one lakh fifty thousand divided by one sixty into thirty two hundred, sixteen thousand rupees. फिर डेप्रिसिएशन ऑन टायर्स, टायर की क्या कॉस्ट है? फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इंटू कितने kilometre? Thirty two hundred, six seven two zero rupees आना चाहिए। कूल। फिर आएगा आपका, शुरुआत से जाऊँ तो डीजल कॉस्ट सबसे पहले, तो डीजल कॉस्ट होनी चाहिए मेरी thirty two hundred kilometre divided by eight kilometre per litre. तो इससे लीटर पता चल गया कितने लीटर का पेट्रोल लग गया भाई, चार सौ लीटर पेट्रोल डीजल लग गया और एक लीटर आता है सिक्सटी रुपीज़ पर लीटर, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का पेट्रोल लग जाएगा पूरे चार हफ्ते में। फिर हमने इंजन ऑयल और रिपेयर को भी यहीं ले लेने का है। अच्छा, इसको वेरिएबल कॉस्ट मत लिखना ना, रनिंग कॉस्ट लिखना भाई। जो वर्ड क्वेश्चन ने यूज़ किया हम वही वर्ड यूज़ करेंगे। इंजन ऑयल को लेके डेटा दिया हुआ है टू हंड्रेड पर वीक, तो एट हंड्रेड रुपीज़। बाकी बचा आपका repair six hundred per week. Anything else left? Repair, garage, insurance हो गया, पूरा हो गया भाई अब तो। Ten thousand, thirty two hundred, six hundred, thirty two hundred, fourteen hundred, fix cost is eighteen four hundred plus sixteen thousand, six seven two zero, twenty four K, twenty four hundred, eight hundred, Lorry operates five days a week का क्या यूज़ है? ये लिखा ना फाइव डेज, एक हफ्ते को पाँच दिन के बराबर माना है और फिर फोर वीक से मल्टीप्लाई किया। दीपक भाई, ओ दीपक भाई ध्यान दीजिए। तो सिक्सटी एट थ्री ट्वेंटी लिख दूँ यहाँ ओवरऑल टोटल। अब देखो रिक्वायरमेंट क्या है दूसरी, calculate the vehicle operating cost per kilometre. तो तुम बोलोगे sixty eight thousand three hundred twenty rupees ये ऑपरेटिंग कॉस्ट आ रही है टोटल, और that is for thirty two hundred kilometre, twenty one point three five. अब कॉस्ट पर टन किलोमीटर कैसे निकालेंगे? पर टन किलोमीटर तब निकाल पाएंगे जब हमारे पास कैलकुलेशन ऑफ टन किलोमीटर रहे। जब कुछ ना लिखा हो तो हम एब्सोल्यूट बेसिस पे निकालते हैं, दैट इज वेटेड एवरेज। तो क्या होना चाहिए, क्या लगता है आपको टन किलोमीटर के हिसाब से? हाफ में तो टन रहता है, हाफ में टन रहता ही नहीं है। आधे केस में टन रहता है, आधे में तो खाली आती है, आधे केस में फुल जाती है, आधे केस में खाली आती है। तो जैसे मैं अगर तुमको बोलूँ ऑनवर्ड जर्नी, ठीक है, ऑनवर्ड्स, तो ऑनवर्ड्स में तुम्हारा फोर्टी किलोमीटर तुम दस मैट्रिक टन लेकर चलते हो दो बार दिन में, इनफैक्ट चार बार हो जाएगा, नहीं नहीं दो बार ही होगा क्योंकि सिर्फ जाना जाना मैं गिन रहा हूँ। और ऐसा फाइव डेज़ तक करते हो, ये चीज़ चार हफ्ते तक, तो forty into ten into two into five into four, sixteen thousand M T. What about return? यार रिटर्न में तो कोई टन रहता ही नहीं ना, तो तुम कुछ भी किलोमीटर एटसेट्रा ले लो, अगर ये ज़ीरो मैट्रिक टन हो गया तो अल्टीमेटली तो ज़ीरो ही बचेगा ना। समझ रहे हो ना आप लोग? अच्छा क्वेश्चन था, it was a good question. अब पता नहीं भाई सही निकला है कि नहीं अपना, गुड गुड तो बोल दिए, चेक कर लेते हैं। मई नाइनटीन, कौन सा है? फोर ए। अरे भाई साहब सही है, देख लो यार, 21.35, 4.27। हाँ ये देखो लिखा हुआ है cost of engine oil and repair may also be treated as fix cost as the question relates to with this time. May be उसने खुद भी इंजन ऑयल और रिपेयर को यहीं पर लिया वेरिएबल में, रनिंग में, है ना। डेप्रिसिएशन को भी यहीं लिया है, टायर के, व्हीकल के, बाकी सब कुछ ऊपर लिया हुआ है। तो एकदम रापचिक भाई, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया किया अपन लोगों ने। बस एक ही चीज़ गलती करने जा रहे थे 3200 वाला, वो भाई ने बहुत अच्छा बता दिया, वरना बहुत डिसअपॉइंट हो जाते इतना पूरा करने के बाद, है ना। चलो इसको टिक कर देता हूँ भाई। उम्मीद है आप सभी को समझ में आया, दिमाग की बत्ती जलाइएगा। अब नवंबर 2018 में आया bus fare per passenger, question number four B, four B. X Y Travels has given a 25 kilometre long route to run a air conditioned mini bus. Cost है बस की 20 लाख रुपए, इंश्योरेंस 3% per annum, annual road tax है 36,000, annual repair 50,000, bus is likely to last for 5 year, 4 lakh का डेप्रिसिएशन हो जाएगा। Driver salary will be 240, conductor की salary 180, ओ 10% commission to be shared between driver and conductor equally, देखा हुआ सवाल है। Office and admin cost, diesel and oil भी दिया हो 1500 पर 100 kilometre. Bus will make 4 round trip carrying on an average 40 passenger on on trip, assuming 25% profit on taking, considering that bus will run. बिल्कुल सेम टू सेम है भाई, कर लेना यार ये वाला, मैं नहीं करवा रहा, कर लेना, हो गया। अब you will be able to do यार, आराम से you will be able to do this one. कोई कोई स्पेशल डेटा नहीं है इसमें, आपको वो एक्स करके लेना पड़ेगा, total takings equals to X, फिर कमीशन वाला पार्ट पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा, cost before commission plus 10% commission plus 25% profit is again equals to X. ठीक है, चलेगा, फाइन, बिल्कुल इलस्ट्रेशन जैसा है। नहीं आकृति, तबीयत तो ठीक है मेरी, लो एनर्जी लग रही होगी आपको, है ना।
कोई बात नहीं, होता है कभी कभी, हर दिन एक जैसा नहीं होता ना यार, क्या करें। सो, बाकी कोई कंसर्न नहीं, कोई इशू नहीं है। मई 2018 profit per patient day break even point. अरे क्या बात कर रहे हो, फिर से फोर बी, हो सकता है कुछ अलग हो इसमें। बेटा कमीशन शेयर कैसे करेंगे राजवी मेरे भाई? दस परसेंट कमीशन है तो पाँच पाँच दोनों को दे देंगे, इक्वल लिखा है ना, कोई ऐसा भारी रूल थोड़ी दिया है कि कमीशन शेयर करना है तो कैलकुलेशन करना पड़ेगा। दस परसेंट कमीशन है, दोनों में पाँच पाँच देना है, खत्म। ड्राइवर का पाँच, कंडक्टर का पाँच। इसमें क्या है, एट्टी फाइव लाख। अरे यार सेम टू सेम तो दिया है सब कुछ। Doctors payment, food and laundry, यहाँ तो वेरिएबल और फिक्स का भी बता दिया है, कौन सी चीज़ वेरिएबल है कौन सी चीज़ fix. Extra bed twenty days, nine fifty per bed day, two fifty bed आपने हायर चार्ज किए, प्रॉफिट पर पेशेंट डे निकाल दो, ब्रेक इवन, भाई हो गया, डन, खत्म, टाटा बाय बाय, खत्म, tata bye bye, nothing special. RTP कर लेना ट्राई, आज आधे घंटे पहले छोड़ रहा हूँ आरटीपी का, मैं बोलता हूँ कुछ और करो ना करो, आरटीपी का ये वाला क्वेश्चन जरूर कर लेना। मई 2020 का है शायद, ऐसा कुछ तो है, पिछली के पिछली नवंबर 2020 की आरटीपी का कर लेना। It is a good question, मतलब ऐसा नहीं कि नहीं होगा, बट थोड़ा अच्छा क्वेश्चन, इसको कर लेना, ठीक है। चलो भाई, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much guys, bye bye, take care. कल कौन सा चैप्टर चालू कर रहे हैं? सबसे धांसू chapter, highest weightage, marginal costing. Yes you heard right. सबसे ज़्यादा अगर किसी का वेटेज है तो वो हमारा मार्जिनल भैया है, उसके सिवा और कोई नहीं, वो है हमारे मार्जिनल भैया। चैप्टर नंबर 14, ये देखो आप, दस नंबर, दस नंबर, पंद्रह नंबर, दस नंबर, पच्चीस नंबर का आया था जनवरी 21 में मार्जिनल, पच्चीस नंबर का, देन अगेन टेन। आज तक कोई टॉपिक से एक अटेम्प्ट में पच्चीस नंबर का नहीं आया भाई, आज तक कभी नहीं आया। और वैरायटी भी काफ़ी है, समय भी काफ़ी लगेगा। जहाँ तक मुझे याद है मैंने इसके लिए पाँच दिन अलोकेट किए हैं, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं अपन लोग। जहाँ तक मुझे ध्यान है I have given five days for it. One two three four five part for marginal, five part. और आपको ये भी पता हो कि अपनी पहली टेस्ट सीरीज़ जो है वो मार्जिनल तक की है, मतलब मार्जिनल ख़त्म होने के बाद आपका टेस्ट होगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को, अगले संडे।
है ना। तो आखिरी चैप्टर रहेगा ये टेस्ट के पहले का, तैयार कर लेना भाई सब लोग बढ़िया से। See you guys, bye, take care, love you all. और यार अभी तक अगर सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो फटाफट ले लो, प्लस ये आइकॉनिक जो भी तुमको जमे, है ना। मल्टीपल बैचेस पढ़ने का मौका, चार्जेस आर लाइक कि पेन ड्राइव में जो दो सब्जेक्ट की होती है वहाँ दो ग्रुप की चार्जेस हैं, और वो भी मल्टीपल एजुकेटर की फैसिलिटी के साथ। ठीक है सर, परफेक्ट यार। तो thank you so much guys, और don't forget to follow me and subscribe कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लो, लाइक।